कि चलिए बढ़ते हैं वीडियो की और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जैसे हमें होता है कि हमें किसी का वटसेप स्टेटिस पसंद आ रहा तो अगर फोटो है तो तो हम उसका स्क्रीनशॉट लेकर लगा लेते हैं मुझे स्क्रीनशॉट में भी साथ में उस विक्ति लिए उनके स्टेटोस को तो येस हम कर सकते हैं वह भी बिना किसी आप के तो उसके लिए सबसे पहले आपको जिस भी स्टेटोस को लगाना है वह स्टेटोस को आपको फुली देखना पूरेगा मैंनेजर आपको दिखाया उसे मुझे स्टेटास लगाना है वह ऐसा हम कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए मैं आपको दिखा देता हूं फवान देननेड बेहले को अपने फाइल मानेजर में आपको यह अंड्राइट सेटिंग मिल जाएगे मैं कुछ फोन में डिरेक्ट वोटस एप भी मिल जाता हूं तो मैंने डिरेक्ट वोटस एप क्लिक करता हूं अब वाटस एप क्लिक करने हमें फिर आपको तो उस थ्री वाले आइकन पर क्लिक करेंगे पर आपको स्टेटिंग्स सेटिंग्स में एक ऑप्शन देगा सो हिडेन फोल्डर उससे आप इनेबल करें लिए उसके बाद फिर हिदर आके यहां पर आपको सारे स्टेटिस दिखा देंगे जैसे मैंने अभी यह देखा था हमे स्टेटिस लगाना है तो मैं डिरेक्व इस पर क्लिक करने के बाद सेंड पर आपको यहां पर सारे ऑप्शन सा जाएंगे वोट्ट्प यहां पर देखिए हम आपर मैं भी आप्वी स्टेटिस प्राइवेसी कर दिता हूँ किसी को नहीं क्यूंकिक्या जो करने कर दो हुँ कि नो कॉंटेक्ट सेलेक्टिड हो गया उस स्टेटस लगा देता हूं से मैं कि मैं आपको दिखा देता हूं कि देखिए बिल्कुल भी पता नहीं लग रहा है कि यह मैंने किसी और के स्टेटस को लगा तो इसी तरह से आप भी लगा सकते हों तो इस वीडियो को आपको पूरे देखने की जरुवत है इसके लिए एक भी स्टेप को छोड़िएगा मत वहिन आप नहीं कर पाएंगे तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज दू लाइक श्राइब सब्सक्राइब ट जिए है यह वीडियोendर